एक बार इस अंडा करी को देखिए, ना इसमें है प्याज, ना इसमें है लसन, ना अद्रक, कुछ भी नहीं है, मगर देखिए कितना जवर्दस ग्रेवी है, धाबाक या रेश्ट्रेंट क्या सब को फेल करके रख दे, अपरा जवर्दस और लाजवाब ग्रेवी है, चलिए सुरू करते है आज का ये रेशीपी, अंडा करी हम बनाऊँगा, देख सकनो कितना अंडा ग्रेवी कितना अच्छा जवर्दस्त है, अब अंडा को जब भी बॉल करना है, अब एक बार पेसर गुकर में बॉल करके देखिए, अंडा बॉल बहुत ही अच्छा होता है, और अउसको एक सीटी लगाना है, ज्यादा सीटी लगाना नहीं है, अंडा आपका एक सीटी में ही बॉल हो जाएगा, और आपको इसमें एक चम्मच नमक डालने से क्या होता ना, अंडा जब आप चीलेंगे, अंडा बहुत अच्छा तरीका से चील जाएगा, और आपका यह देखिए अंडा मेरा अच्छा से बॉयल हो चुका है अब अंडा को क्या करना है आपको एक कांटा चमज ऐसा लेना है अंडा को चारा तरब में ऐसा करके आपको प्रेस कर देना है जो मसाला इसका अंदर में जाएगा तभी जो होगा अंडा करी जो है बहुत ही अच्छा बनेगा और खाने के लिए बहुत जबर्दस लगेगा गैरेंटी के साथ बोला हूँ मेरा चैनल में आप नहे हैं को तो मेरा चैनल को सस्क्राइब कीजिए लाइक कीजिए और कमेंड कीजिए आप देखिए अंडा में पुरा देखिए ऐसा करके आपको होल कर देना है आप इधर देखिए पेश्ट करना है जो ग्रेवी के लिए है टमाटर आपको चूरना है पुरा लाल कलर का और बहुत अच्छा टमाटर आपको लेना है इधर काजू हम 25 ग्राम्स करीब लिया हूँ और ग्रीन चिली इधर जो है 6 पीस बस और कुछ भी मसाला नहीं है और अंडा करीब बहुत आपको अच्छा बनेगा और बहुत टेस्टी बनेगा बोल रहा हूं आपको इधर देखिए पेश्ट मुदर इधर मेरा पेश्ट जो है इधर बन चुका है पेश्ट कूस देखिए इस तरह से बना हुआ इसमें है ग्रीन चिली काजू और टमाटर अब एक कड़ाई में एक कप करीब ओल लेंगे अभी अंडा को फ्राई करना है और आपका जो तेल है अ थोड़ा कलर भी अच्छा आएगा और देखने के लिए बहुत ही अच्छा लगेगा इसके लिए जभी भी आप अंडा फ्राई करें इसमें थोड़ा हल्दी और चीली पाउडर जरूर एड़ करें अब देखिए मेरा अंडा इधर फ्राई हो चुका है अब इसको ज्याद छाझा आपको फ्राई कर्ने से क्या होता ना उपर जो आपका स्कीन सीकी यूर्ड़ा बहुत हाड़ हो जाता खाहने में आपको अच्छा ले गया इसके लिए आपको हलका फ्राई करना है थोड़ा सौप रेना चाहिए जब अंडा खाय तो अंडा जैसा लगना ही चाहिए अब देखिए मेरा अंडा इदर फ्राई हो चुका है बहुत ही बड़ी है फ्राई हुआ अब आपको ग्रेवी बना के दिखाऊंगा किस तर लेंगे टूल टेबल स्पून चीली पाउडर इसमें डाल देंगे और इदर टू टेबल स्पून धनिया पाउडर इसमें डाल देंगे अब इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेना है को फ्राई करने से आपको क्या होगा आपको जो मसाला उसमें कलर बहुत ही बढ़िया जीए क्योंकि यह बहुत उपर आएगा इसके लिए इसको स्लो फेम करके इसको चलिए अच्छा तरीका से आपको मिक्स करना है करने का बाद आपको आप इसको कम से कम 6-7 मिर तक आपको लगातार इसको भूलना है जब तक ऑईल इसमें सेपरेट ना हो जाए और ग्रेवी तो बोले लाजवाब बनेगा बहुत जबरदस बनेगा अब इसमें स्वाद अनुसा नमग इसमें आड़ कर देंगे करने का बाद इसको देखिए अच्छा तरीका से मिक देखने के लिए सच में बोला हूं यह रेसीप आपका ट्राई कीजिए बीना अध्रग लसुन बाला आपका जो है अंडा करी अब इसमें थोड़ा सा क्या है कस्तूरी मेठी डाल देंगे कस्तूरी मेठी का जो फ्लेवर होता ना बहुत ही अजब होता रेक बार जरूर इसना अच्छा अता और आपको किचेन में पुरा खुस्जूब बढ़ जाएंगal अब इसमें क्या करना ना थोड़ा साहारा थनिया पता, इसलिए हम डाल लाओ और बाद में भी आपको धनिया पता डालना इसलिए हम इदेर डालना थनिया पता अुर्ण हो अ अच्छा त से भूनेंगे अब देखिए ग्रेवी कितना देखने के लिए लाजवाब लग रहा आप खुद बूलिए कमेंट में जरूर आप बताएंगे अब देखिए ग्रेवी जो मेरा इधर बहुत ही अच्छा से पत चुका है अब इसको ऐसे भूनने का बाद इसमें क्या करना है से आपको पानी एड करना है पानी एड करने का पहले से आपको एक चीज़ ज्याना अंडा डाल के इसको अच्छा तरीका से भून लेंगे उसका बाद में आपको पानी डालना है क्योंकि पानी अभी पहला मध डाल यह पहला अंडा डाल देंगे अंडा डालने का बाद इस करके बताएंगे अब आप इसको अच्छा तरीका से झायेगा अब इसमें क्या करना है थोड़ा सा इसमें चिक्रीक मसाला हम इति करूँ गा इते मसाला हम करने म नेतरीक ठीस तडूस्टरीक से भून लेंगे भूरिंगे तो खtat गबाळा ना चिकर न यह साधा पकाने का बाद में जो है आपको चीक अंडा करी पूरा रेडी हो जाएगा अभी दी कि अच्छा तरीका से कम सम एक दो मिल्ट तक उबाल लेंगे जैसे उबाल आ जाएगा उसका बाद इसमें क्या करना आपको थोड़ा धनिया पत्ता इसमें एड करेंगे आप देखिए जो अच्छा तरीका से भूल लेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे आप आप देखिए अंडा करी जो है मेरा इदार रेडी है अंडा करी का रेसीपी आपको पसंद आए तो प्लीज मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और कमेंड कीजिए ऐसे मज़ेदार और नया नया रेसीपी के साथ में अब देख सका होंगे अंडा करी कितना जबर्दस लग रहा एक बार जरूर यह रेसीपी आप बनाईए और घर में ट्राइओ किजिए पसंद आयतो प्लीज कमेंड करके बताईए फीर मिलेंगे इसे मज़ेदार और नया नया रेसीपी के झाल झाल